Welcome दोस्तों, और आज है पहला वीडियो 2022 का। आशा करता हूं कि आपने कुछ लर्निंग ली होगी पिछले साल से। आप एक दो तीन चार पाँच परसेंट इम्प्रूव करेंगे हर चीज़ में, जो गलतियां की होंगी उसे आप इम्प्रूव करेंगे। आज हम लोग देखने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन मैच जो garry kasparov और vladimir kramnik के बीच में 1994 में खेला गया था। ये गेम king's indian defence का मास्टरपीस कहा जा सकता है। तो बिना किसी देर के मैच की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि देखिए आप गेस कर चुके हैं कि ये कौन सी ओपनिंग जाने वाली है, तो मुझे बताने की जरूरत नहीं। यह मेरी favourite King's Indian defence, bishop E two orthodox variation. Black तुरंत ही खेलता है ई फाइव, जो आपको किंग्स इंडियन में करना चाहिए, डी फाइव और ए फाइव। देखिए ए फाइव मूव कभी-कभी ब्लैक इसलिए खेलता है क्योंकि वो कंट्रोल करता है बी फोर स्क्वायर को। kasparov का आइडिया नाइट सी फाइव खेलने का कि फ्यूचर में वाइट बी फोर ना खेल पाए। बिशप जी फाइव इस नाइट को पिन करते हुए kasparov तुरंत ही इस बिशप को चैलेंज करते हैं। बिशप पीछे जाता है, नाइट ए सिक्स और यहां पर वाइट कैसल करता है। Bishop D seven, knight D two और नाइट सी फाइव। यहां पर देखिए इंजन रिकमेंडेशन है, आप खेल सकते हैं एच थ्री, बी थ्री या फिर रुक सी वन, और यहाँ पे kramnik खेलते हैं बी थ्री, जो कि इंजन के हिसाब से सही है। और यहीं पर kasparov ने प्रिपेयर किया था kramnik के लिए नाइट एफ कैप्चर्स ई फोर। देखिए इनवाइट करते हुए अपनी क्वीन के लिए। पहले देख लेते हैं, अगर आप क्वीन कैप्चर नहीं करेंगे तो सिंपली क्वीन कैप्चर्स एच फोर, और आप देख सकते हैं बार भी बता रहा है कि ये पोजीशन ब्लैक के लिए बेटर है। सब आप एक्सचेंज कर लेंगे तो ब्लैक के पास कमाल का बिशप पेयर है और एक क्रिस क्रॉस एप्पल सॉस कर रहा है। इसीलिए यहाँ पर kramnik के पास कोई ऑप्शन नहीं था। kramnik ने खेला बिशप कैप्चर्स डी एट। यहाँ पर आता है नाइट कैप्चर्स नाइट। अब देखिए क्या आइडिया है kasparov का। अगर आप थोड़ा भी केयरफुल नहीं रहेंगे तो आप वैसे ही हार जाएंगे, इसीलिए यहाँ पे खेला जाता है क्वीन ई वन। यहाँ पर kasparov खेलते हैं रुक एफ कैप्चर्स डी एट। आप इस रुक से भी कैप्चर कर सकते थे, लेकिन kasparov को लगा कि इस पॉन को वीक करना सही नहीं होगा। यहाँ पर एक लास्ट ट्राई किया जा सकता था, यहाँ पर खेला जा सकता था नाइट बी वन। उसके बाद ज्यादा से ज्यादा knight captures bishop, queen captures, और यहाँ पर बिशप डेवलप होता, ये पॉन पुश होता और दोनों प्लेयर के पास फाइटिंग चांसेस होते। लेकिन यहाँ पर kramnik ने खेला रुक सी वन ब्लंडर, और इसके बाद आता है नाइट कैप्चर्स ए टू। वापस से रुक आता है और इस बार नाइट बी फोर पर बैठा है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वाइट के पास ज्यादा मूव ही नहीं खेलने को। वाइट ट्राई करता है बिशप डी वन, रोकते हुए नाइट सी टू जो फोर करता रुक और क्वीन को, और यहाँ पे देखिए ये सोया हुआ ड्रैगन उठ चुका है। रुक बी वन और रुक ई एट। यहाँ पर देखिए आइडिया क्या है, अगर एग्जाम्पल के तौर पर आप एच थ्री खेलेंगे तो यहाँ पर आ सकता है बिशप डी फोर। यहाँ पर देखिए आप कुछ भी खेलेंगे, जैसे कुछ भी यहाँ पर, तो यहाँ पर एक्सचेंज होने के बाद ये पॉन पुश किया जा सकता है। आप कैप्चर करेंगे तो रुक कैप्चर्स पॉन। इसके बाद काफी सारे थ्रेट है ब्लैक के पास, इसीलिए यहाँ पे व्हाइट खेलता है क्वीन ई थ्री, गार्ड करते हुए इस डी फोर स्क्वायर को। लेकिन यहाँ पर ब्लैक का अटैक रुकता नहीं है। ब्लैक खेलता है एफ फाइव, आइडिया है जी फाइव, फिर उसके बाद एफ फोर खेलने का। इमीडिएटली kramnik खेलते हैं एच फोर, लेकिन अब देखिए ये रुक सपोर्ट कर रहा है इस पॉन को फर्दर एडवांस होने के लिए। अब धीरे धीरे ये रुक गेम में आएगा और सारे पीसेस जो kasparov के हैं वो व्हाइट के किंग को तबाह करेंगे। जी थ्री, रुक ए ई एट और king G two, knight B D three. ये देखिए ये जो नाइट है व्हाइट के कैंप में कितनी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। व्हाइट के पीसेस यहाँ पे ज्यादा मोबाइल नहीं है। रुक जी वन और यहाँ पे फाइनली एफ फोर पुश होता है जिससे पोजीशन खुलने वाली है। यहाँ पर कोई चारा नहीं था, इसलिए कैप्चर करने के बाद अब देखिए ये वीकनेस है, अब क्या ही करेंगे। व्हाइट ट्राई करता है पोजीशन ओपन करने की कि ब्लैक के किंग को अटैक किया जाए। अगर आप एग्जाम्पल के तौर पर कैप्चर कर लेंगे तो यहाँ पर मे बी यहाँ पर सम लाइन आ सकती है, लेकिन इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होता। kasparov ने कोई रिस्क नहीं लिया, उन्होंने सिंपली जी फाइव के साथ सब कुछ क्लोज कर दिया। रुक एफ वन और यहाँ पर रुक एच फोर, ये बिशप भी आ सकता है, तो रुक एच वन और यहाँ पे रिपीट नहीं करते हैं kasparov. इसके बाद वो खेलते हैं रुक ई एफ एट, एफ थ्री, रुक एच फोर। यहाँ पे देखिए कुछ पॉन लिए जाते हैं, फिर चेक, किंग जी वन और नाइट सी डी थ्री। ये मूव मुझे बहुत ही पसंद है इस गेम में। इसका रीजन है कि देखिए जनरली जब प्लेयर्स अटैक करते हैं तो वो क्या करते हैं, इतने पीसेस हैं तो वो चेक वगैरह इमीडिएटली कुछ देने की सोचते हैं। लेकिन kasparov ने क्या किया कि जो उनका लास्ट माइनर पीस था उसको भी अटैक मिला है। होता क्या है कि कितनी बड़ी आर्मी है वो मैटर नहीं करता, आपके पास कितनी आर्मी लड़ाई में है वो मैटर करता है। ई फाइव और यहाँ पे देखिए कुछ ही मूव बाद वाइट क्या ही करेगा, वाइट खेलता है नाइट एफ थ्री, लेकिन जी फोर। और यहाँ पे फाइनली लगता है kramnik को कि क्वीन देकर वो कुछ प्ले क्रिएट कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पे ऐसी बात नहीं है क्योंकि इसके बाद यहाँ पर आ रहा है नाइट एच थ्री चेक, किंग आता है ऊपर और यहाँ पे ट्रेड होने के बाद जी थ्री, किंग जी टू। अब देखिए चेकमेट अवॉइड नहीं किया जा सकता, सिंपली यहाँ पे ब्लैक खेलता है नाइट एफ फोर चेक और kramnik रिजाइन कर देते हैं। यहाँ पर अगर आप रिजाइन ना करें तो एक लाइन हो सकती है किंग एफ वन और यहाँ पर फाइनल मूव चेक के बाद किंग एफ टू और रुक ई वन। कमाल का मूव।
क्योंकि देखिए हम लोग प्रमोट करने वाले हैं क्वीन में। अगर आप कैप्चर करेंगे तो सिंपली क्वीन में प्रमोट, एक ही स्क्वायर है, इधर जाएंगे, क्वीन एफ टू चेक, इधर आप कहीं नहीं जा सकते, ये नाइट कवर कर रहा है डी थ्री स्क्वायर, और बिशप लाने के बाद क्वीन कैप्चर्स ई टू और यहाँ पर वाइट चेकमेट हो जाएगा। इसीलिए नाइट एफ फोर चेक के बाद kramnik ने डिजाइन कर दिया। आशा करता हूँ आपको ये गेम अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई सजेशन हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। तब तक के लिए बाय। तब तक के लिए बाय।